हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम चटपटा और करारा सा नाश्ता। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो एक पैन ले लिया हमने, तो गैस में रख दिया है। उसके बाद हमने डेढ़ कप इसमें पानी डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा हम ये मेथी डाल लेंगे, सूखी मेथी। उसके बाद थोड़ा सा नमक डाल लेंगे और थोड़ा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे। तो नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमें बाद में भी डालना है। तो उसके बाद पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे और एक कप सूजी इसमें डाल देंगे। तो बारीक वाली सूजी है, आप चाहें तो मोटी वाली सूजी से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। उसके बाद गैस को लो पे ही रहने देंगे, लो पे कर देंगे और उसके बाद इसे चलाते रहेंगे तो बहुत ही जल्दी ये डो बन के तैयार हो जाएगा और एकदम बढ़िया सी पक जाएगी सूजी। तो ऐसे ही करके हम इसे चलाते रहेंगे। तो बस ऐसे ही करके इसे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, ऐसे ही चलाते रहेंगे और एकदम बढ़िया सॉफ्ट सा डो बन जाएगा। तो ऐसे ही मसलते हुए ताकि कोई गुठलियाँ ना रहें। तो ये आप देखिए एकदम बढ़िया सा चलाते हुए और एकदम बढ़िया सा डो बन गया है। तो आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट सा है। तो गैस को बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख लेंगे। तो एक बाउल ले लिया हमने, इसमें फैला के रख देंगे और तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। तो ये दो आलू लिए हमने, उबले हुए आलू हैं ये। इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेंगे, तो थोड़ा कम ही रखेंगे नमक, हमने डो में भी डाला है। उसके बाद थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हम ये भुना जीरा पाउडर डाल देंगे। थोड़ा चाट मसाला डाल देंगे आधी छोटी चम्मच। थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा ये गरम मसाला है तो थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे और थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल देंगे कट करके। तो हम लाल मिर्ची इसमें नहीं डालने वाले हैं, तो हरी मिर्ची से ही बनाएंगे। और थोड़ा धनिया की पत्तियां डाल देंगे। तो लाल मिर्ची तो हमने पहले भी डाल दी थी, कुटी हुई लाल मिर्ची डाली थी हमने डो में, इसलिए हम मिर्ची इसमें ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं। तो ऐसे करके और इसे बढ़िया सा मिक्स करते हुए अच्छे से ऐसे करके चम्मच से, आप चाहे तो हाथ से भी बढ़िया सा इसे मिक्स कर सकते हैं। तो ऐसे करके हम चम्मच से इसे मिक्स कर रहे हैं। तो ये आप देखिए बढ़िया सा मिक्स हो गया। इसे साइड में रखेंगे और जो डो रखा था वो भी हल्का ठंडा हो गया है। तो इसको ऐसे करके जैसे हम आटे का डो लगाते हैं वैसे ही करके और थोड़ा सा मसलते हुए और बढ़िया सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सा सॉफ्ट हो गया ये डो। उसके बाद हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और थोड़ी मोटी सी लोई ले लेंगे। तो ऐसे करके और सारी लोइयां बना के तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा सा रोटी से भी थोड़ा ज़्यादा ही हमने डो लिया है ये।
तो ये आप देखिए सारी लोइयाँ तैयार हो गई हैं। उसके बाद एक लोई ले लेंगे और ऐसे करके दबाते हुए और उसके बाद इसे गोल गोल ऐसे बना लेंगे कटोरी की तरह। तो आप चाहें तो इसे बेल के भी तैयार कर सकते हैं। तो ऐसे करके बना लेंगे और उसके बाद जो स्टफिंग आलू की हमने बनाई थी वो हम इसमें एक चम्मच रख देंगे और अच्छे से इसे ऐसे करके नीचे को दबा लेंगे और फिर इसे बंद कर लेंगे ऐसे घुमाते हुए। तो ऐसे करके और इसे ऊपर से अच्छे से ऐसे दबाते हुए बंद कर लेंगे और फिर इसे गोल कर लेंगे। तो ये आप देखिए सारी ऐसे बना लेंगे। तो ये सारी बना के हमने तैयार कर दिए हैं। तो चलते हैं अब गैस की तरफ। तो इधर हमने तेल गरम करने रख दिया था पहले ही। तेल अच्छे से तेज़ गरम होना चाहिए। तो गैस को हमने मीडियम हाई के बीच में रखा हुआ है और उसके बाद एक एक करके डाल देंगे। तो ऐसे ही करके थोड़ी देर इसे बनने देंगे। थोड़ा गरम तेल इसके ऊपर डालते रहेंगे ऐसे करके और गैस को बिल्कुल भी कम नहीं करेंगे क्योंकि ये सूजी का नाश्ता है, तो इसे हम तेज़ गैस में ही बनाएंगे। तो ऐसे ही करके गरम तेल डालते रहेंगे और उसके बाद थोड़ी देर के बाद इसे पलट लेंगे। तो ऐसे ही करके और दो चार बार पलटेंगे तो एकदम करारा हो जाएगा ये नाश्ता। सूजी तो वैसे भी पकी हुई है पहले ही, लेकिन फिर भी हम इसे करारा होने तक सेकेंगे। तो अगर ये नाश्ता आपको थोड़ा सा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये आप देखिए फिर से पलट लेंगे। तो ऐसे ही थोड़ी थोड़ी देर बाद पलटते रहेंगे इसको। तो ये आप देखिए एकदम करारा सा बन गया है ये। तो इसको ज़्यादा ये दिखे, इससे इसमें पता नहीं चलेगा क्योंकि ये सूजी है। तो एकदम करारा बन गया है ये। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो एक छन्नी ले लेंगे और उससे हम निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ऑयली भी नहीं है ये। तो फिर भी हम साइड में थोड़ा सा रोक लेंगे इसको और ऐसे ही निकाल लेंगे। तो ये आप देखिए पूरा नाश्ता बनके हमारा तैयार हो गया है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप, आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं तो वो ज़रूर बताइएगा। तो ये आप देखिए जब हम तोड़ रहे हैं तो एकदम बाहर से बहुत ही करारा सा है ये नाश्ता और अंदर से एकदम सॉफ्ट सा है। तो इसे सॉस, चटनी या चाय के साथ या फिर ऐसे ही भी खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार ट्राई कीजिएगा इस नाश्ते को, एकदम टेस्टी होता है। Thank you.